नमस्कार, मैं हूं गौरव सावंत, आप देख रहे हैं रणभूमि। और सबसे पहले हम बात करेंगे राज्यसभा सांसद swati maliwal की, जिन्होंने आरोप लगाया कि 13 मई को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के आवास पर मुख्यमंत्री के निजी सचिव विभव कुमार ने उनके साथ बदसलूकी की। इस मामले में Delhi police के 3 आईपीएस अधिकारी इस समय swati maliwal, जो राज्यसभा की सांसद हैं आम आदमी पार्टी की, उनका बयान दर्ज करने के लिए उनके घर पहुंचे हैं। वहीं राष्ट्रीय महिला आयोग ने मीडिया की खबरों का संज्ञान लेते हुए अरविंद केजरीवाल के सचिव विभव कुमार को कल सवेरे 11 बजे पूछताछ के लिए बुलाया है। राष्ट्रीय महिला आयोग ने 13 मई को ही Delhi police से पूछा था कि उन्होंने इस मामले में अब तक क्या कार्रवाई की है। आज Delhi police की एक टीम जिसमें 3 आईपीएस अधिकारी हैं, ये आम आदमी पार्टी की सांसद swati maliwal के सरकारी आवास पहुंचे। पूरे मामले पर बवाल उस समय बढ़ा जब विभव कुमार को लखनऊ एयरपोर्ट पर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के साथ देखा गया। हम आपको वो तस्वीरें भी दिखाएंगे। विभव कुमार, जिन पर आम आदमी पार्टी की ही सांसद swati maliwal ने मारपीट का, अभद्र व्यवहार का आरोप लगाया, जिन पर कार्रवाई का भरोसा आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दिया था। आज तीनों एक साथ थे, यानी दिल्ली के मुख्यमंत्री संजय सिंह और विभव कुमार एक ही गाड़ी में लखनऊ में। इस समय बड़ी खबर आ रही है swati maliwal के घर से। जानकारी यह मिल रही है कि additional commissioner special cell Pramod Kushwaha swati maliwal के घर पहुंच गए हैं। swati maliwal से बातचीत करने के बाद फ्लैट की बालकनी से उन्होंने सीनियर अफसरों को बाकायदा ब्रीफ किया है। पिछले लगभग 2 घंटे से पुलिस swati maliwal के घर पर मौजूद है, उनसे बात कर रही है। पुलिस अधिकारी swati maliwal के घर से अब से थोड़ी ही देर में बाहर आ सकते हैं और मेरे सहयोगी अरविंद ओझा ज्यादा जानकारी के साथ अब हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अरविंद, Delhi police की टीम swati maliwal के घर, और वो भी आईपीएस अधिकारी इस समय वहां मौजूद है, क्या जानकारी निकल कर आ रही है? किस तरह की जानकारी Delhi police जुटाने की कोशिश कर रही है इस समय?
देखिए, मैं आप सीधे तस्वीरें आपको दिखाता हूं। 2 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका है। जरा ये देखिए, ये फ्लैट जो जाली वाला फ्लैट है, ये swati maliwal का ही सरकारी फ्लैट है, जहां पर Delhi police के जो सीनियर अधिकारी हैं वो यहां पर मौजूद है। तकरीबन 2 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका है। जो अधिकारी है वो swati maliwal से बातचीत कर रहे हैं। जो टॉप ऑफिशियल है उनसे हमारी बातचीत हुई है। उनका कहना है कि 13 मई को जो swati maliwal ने पीसीआर कॉल किया था, उसके बाद खुद पुलिस स्टेशन पहुंची थी। उस आधार पर चूंकि swati maliwal ने पुलिस स्टेशन में आकर ये कहा था कि वो बाद में आएंगे और रिटर्न कंप्लेन देंगी, उसके बाद वो आई नहीं। इस वजह से जो सीनियर अधिकारियों की टीम है वो यहाँ पर पहुंची हुई है। 2 घंटे से स्वाति मालीवाल के घर के अंदर मौजूद है। ये जो अधिकारी है वो इसी गाड़ी से यहाँ पर आए थे। अब क्या स्वाति मालीवाल स्टेटमेंट देंगी, रिटर्न स्टेटमेंट देंगी? वही स्टेटमेंट जो 13 मई को उन्होंने पीसीआर कॉल किया था और पीसीआर कॉल में ये बताया कि उन्होंने विभव कुमार से मुझे पिटवाया है, तो क्या ये वो बयान देंगी रिटर्न में? और अगर बयान देती है तो उसके बाद विभव कुमार की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। साथ ही साथ पुलिस के पास ये अधिकार होगा कि वो सीएम हाउस जाए और वहां पर जाकर जांच पड़ताल करे। फिलहाल अगर देखिए तो मीडिया कर्मियों की यहां पर गहमा गहमी है, क्योंकि मामला काफी हाई प्रोफाइल है और पिछले 4 दिन से बड़ी बात है कि वो स्वाति मालीवाल जो काफी मुखर होकर बोलती हैं, हर मुद्दे पर बोलती हैं, वो 4 दिन से खामोश हुई हैं।
जी
इसी बंगले पर कल की बात करें तो संजय सिंह आए थे और swati maliwal से मुलाकात हुई थी। तो चौतरफा चाहे दिल्ली से लखनऊ तक बवंडर मचा हुआ है गौरव इस पूरे मामले को लेकर।
जी
और फिलहाल इंतजार किया जा रहा है कि जो अधिकारी 2 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका है वो स्वाति मालीवाल से बातचीत कर रहे हैं।
जी,
क्या swati maliwal स्टेटमेंट देती है, क्या विभव कुमार के खिलाफ स्टेटमेंट देती है या नहीं देती है, इन सब चीजों पर तस्वीर साफ होगी जब Delhi police के अधिकारी ये जो सरकारी बंगला आपको दिखाई दे रहा होगा इसके बाहर से निकल।
क्या इस पर अभी कुछ जानकारी मिल पाई है अरविंद कि स्वाति मालीवाल पहली जो उन्होंने 112 नंबर की शिकायत की फोन करके कि उनके साथ बदसलूकी हुई है, 9:34 पर 13 मई को यह कॉल की गई। फिर पुलिस के मुताबिक वो सिविल लाइंस थाने पहुंची, फिर कहा मैं लौट कर आऊंगी तब शिकायत दूंगी। तब से लेकर अब तक जो कानूनी कार्रवाई है या पुलिस की कार्रवाई है वो आगे क्यों नहीं बढ़ पाई, लिखित में शिकायत क्यों नहीं हुई, क्या इसके पीछे कुछ क्लैरिटी मिल रही है?
देखिए गौरव, जब कोई पीसीआर कॉल होती है, जैसे 9:34 को 34 मिनट पर 13 मई को जब पीसीआर कॉल की गई तो पीसीआर कॉल पर जो लोकल पुलिस है वो रिस्पॉन्ड करती है। मौके पर गई सीएम आवास जो क्राइम सीन था वहां पर स्वाति मालीवाल नहीं मिली, लेकिन अचानक से वो फिजिकली तौर पर सिविल लाइन पुलिस स्टेशन में मौजूद होती है और वहां पर कुछ आप बीती भी बताती है और सूत्र बताते हैं काफी परेशान थी स्वाति मालीवाल जब पुलिस स्टेशन में आई थी। उसके बाद अचानक से वो ये कहकर वहां से गई हैं कि वो बाद में रिटर्न कंप्लेंट देंगी और उसके बाद पुलिस इंतजार कर रही थी।
जी
1-2 बार कांटेक्ट करने की कोशिश की गई और आज सीनियर अधिकारी यहां पर मौजूद है। देखिए एक एंगल इसमें यह भी है कि NCW ने स्वतः संज्ञान लिया है और Delhi police से एक्शन टेकन रिपोर्ट मांगी है, तो Delhi police को भी बताना होगा कि हमने ये कार्रवाई इस मामले में की है।
जी
लेकिन जब तक स्वाति मालीवाल जो 154 सीआरपीसी कहता है कि कोई ओरली भी कहता है या कोई कॉल भी चलती है तो कम से कम जो पीड़ित है उसका एक सिग्नेचर किया हुआ बयान जरूरी है और जैसे ही अगर swati maliwal सिग्नेचर बयान देती है उसके बाद पुलिस एक्शन मोड में आ जाएगी।
ठीक,
गौरव।
इस बड़ी खबर पर आप नजर बनाए रखिए। ताजा जानकारी के लिए फिर मैं आपके पास लौट कर आऊंगा। अरविंद ओझा, फिलहाल धन्यवाद। स्वाति मालीवाल दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष रह चुकी हैं। अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री के साथ एक लंबे अरसे तक काम कर चुकी हैं और इस समय राज्यसभा की सांसद है आम आदमी पार्टी की। अब तक खामोश है। सियासत चरम पर है। आरोपों के घेरे में विभव कुमार अरविंद केजरीवाल के साथ उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में नजर आए, जहां दिल्ली के मुख्यमंत्री विपक्ष का जो गठबंधन है, इंडिया गठबंधन, उसके साथ प्रचार के लिए पहुंचे थे। फिर जो सियासी तूफान उठा वो हम आपको दिखाते हैं।
विभव कुमार जी वहां पे आते हैं और उन्होंने swati maliwal जी के साथ बहुत बदतमीजी की, अभद्रता की। अरविंद केजरीवाल जी ने पूरी घटना को संज्ञान में लिया है और इस पूरे मामले में सख्त कार्रवाई करने को कहा है।
पहली बार आम आदमी पार्टी ने swati maliwal के साथ हुई बदसलूकी की बात मानी, विभव कुमार पर कार्रवाई की बात की, लेकिन इंडिया गठबंधन के लिए प्रचार करने लखनऊ पहुंचे अरविंद केजरीवाल के साथ विभव कुमार एयरपोर्ट पर नजर आए तो बीजेपी हमलावर हो गई।
संजय सिंह कह रहे हैं कि इस घटना में विभव का हाथ है और अरविंद केजरीवाल इस पर संज्ञान लेंगे और अरविंद केजरीवाल उसे अपने बाहों में लेकर लखनऊ घूम रहे हैं। आप समझ लीजिए आम आदमी का पार्टी का चरित्र क्या है।
और swati maliwal से मारपीट या बदसलूकी के मुद्दे पर जो विपक्ष का गठबंधन है उसके ज्यादातर नेताओं ने अभी तक बयान औपचारिक तौर पर नहीं दिया है, लेकिन आज तक से बातचीत में कांग्रेस पार्टी की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। swati maliwal पर आज तक के सवाल पर प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि अगर अत्याचार हुआ है तो वो swati maliwal के साथ खड़ी है। प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि वो महिला के साथ किसी भी तरह के अभद्र बर्ताव के बिल्कुल खिलाफ है। उन्होंने कहा कि वो हमेशा पीड़ित महिला के साथ खड़ी रहेंगी, खड़ी दिखेंगी।
हमारे साथ कांग्रेस पार्टी की महासचिव और पार्टी की वरिष्ठ नेता प्रियंका गांधी वाड्रा साथ में हैं। लगातार रायबरेली अमेठी में मोर्चा संभाले हुए हैं। दिन में 12-15 सभाएं कर लेती हैं, गला भी थोड़ा खराब है। अब नारा यहाँ रायबरेली से चल पड़ा है। कांग्रेस नेता कह रहे हैं कि आप उम्मीदवार को नहीं जिताएंगे, आप देश के प्रधानमंत्री को जिताएंगे। खड़गे साहब कह रहे हैं कि अब तक जो 4 चरण हुए उसमें इंडिया गठबंधन ने लीड बनाई है। मोदी जी कह रहे हैं चारों खाने चित हो रहे हैं आप लोग। तो क्या माहौल चल रहा है और क्या वाकई में देश का प्रधानमंत्री रायबरेली देने जा रहा है?
देखिए, मैं ज्योतिषी तो हूँ नहीं, तो मैं ये नहीं कह सकती कि चुनाव के नतीजे क्या होंगे, लेकिन मैं ये ज़रूर कह सकती हूँ कि हमने पूरे देश भर में देखा है कि जनता का एक अंडर करंट है, जनता नाराज है। खास तौर से जो युवा हैं वो कह रहे हैं कि इतनी बेरोजगारी, इतनी महंगाई, इतनी सारी समस्याएं और समस्याओं के हल की बात ही नहीं हो रही है। भाजपा के नेता प्रधानमंत्री से लेकर जो चुनाव के प्रत्याशी हैं एक एक, वो जनता की बात नहीं कर रहे हैं। बेरोजगारी शब्द मुंह से नहीं निकल रहा है, महंगाई शब्द मुंह से नहीं निकल रहा है, किसानों की बात नहीं हो रही है, मजदूरों की बात नहीं हो रही, मिडिल क्लास की बात नहीं हो रही है। तो बातें जो हो रही हैं वो सब फिजूल की बातें हैं। तो जनता अब जागरूक है, मेरे ख्याल से कि एक नई चेतना उभरी है इस चुनाव में कि जनता कह रही है कि भाई हमें चुनाव लड़ना है अपने मुद्दों पर, जो हमारे मुद्दों पे लड़वाएगा, जो हमारे लिए अच्छी नीतियां लाएगा, उसी को हम जिताएंगे। और स्वाभाविक है कि मैं कांग्रेस पार्टी की नेता हूं, स्वाभाविक है कि मैं कांग्रेस की नीतियों की बात करूंगी। और हमारे इस बार जो हम गारंटी ला रहे हैं, जो 1 लाख रुपए सालाना महिलाओं के खाते में डालने की बात है, जो नौजवानों के लिए स्नातक पास के लिए नौकरी की बात है कि 1 लाख रुपए उनके लिए भी सालाना होंगे, खेती में किसानी में जीएसटी सामान से हटाने की बात है, जो कर्ज माफी की बात है, ये सारी बातें जो हम कर रहे हैं इनका प्रमाण है। क्योंकि जहां कर्नाटक प्रदेश में, कर्नाटका में हमारी सरकार है, हम दे रहे हैं महिलाओं को, महिलाओं के खाते में 2-2 हजार डाल रहे हैं। हम कह रहे हैं कि 8,500 डालेंगे अगर केंद्र की तरफ से, केंद्र में सरकार बने। जहां हम छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में जहां हमारी सरकारें थी वहां कर्ज माफ भी करके दिखाए हैं। 25 लाख की जो स्वास्थ्य बीमा की बात कर रहे हैं हम, वो भी हमने राजस्थान में करके दिखाया। तो हम प्रमाण दे रहे हैं कि हमने ये किया है, हम ये करना चाहते हैं। हमारी विचारधारा है कि देश की जो संपत्ति है वो वापस देश के हाथों में जाए, जनता के हाथों में जाए, इसीलिए ऐसी योजनाएं ला रहे हैं। तो हम बार बार यही बात कर रहे हैं, लोग सुन रहे हैं ध्यान से।
और प्रियंका जी, उसमें प्रधानमंत्री लगातार ये बात कर रहे हैं कि आप लोग तुष्टीकरण की राजनीति करते हैं। पिछले 60 साल में आप लोग ने जो है तुष्टीकरण की जमकर राजनीति की। कल उन्होंने कहा कि 15% मुसलमानों को आप दे देते हैं। आज भी उन्होंने कहा कि पिछले 60-70 साल में यही चला और सपा और कांग्रेस की दुकान बिल्कुल एक है, ये इसी का सामान लगाते हैं आप लोग।
देखिए बात यह है कि प्रधानमंत्री जी जो बातें करते हैं उनका आधार ही नहीं है, उनकी बातों में वजन नहीं रहा। किस आधार पर कह रहे हैं? कोई फैक्ट्स हैं, कुछ दिखा सकते हैं कि ये किया गया है, किस आधार पर कह रहे हैं? और फिर उनकी बात कौन मानेगा? कुछ कहते हैं एक दिन, अगले दिन उसका खंडन कर देते हैं। अगले दिन कहते हैं कि मैंने मुसलमानों की बात की ही नहीं, अगर मैं ऐसी बात करूंगा तो मैं देश का प्रधानमंत्री बनने के योग्य ही नहीं हूँ, आप खुद कह रहे हैं। उसके बाद आप फिर से चुनावी सभा में जाके यही बात उठाते हैं। आज जनता कह रही है कि बहुत हो गए, बहुत हो गया है, हमने बहुत चुनाव इस आधार पे लड़े हैं जिस आधार पे आप लोग कहते हैं धर्म के आधार पर वोट मांगते हैं भगवान का नाम लेकर। हमने बहुत चुनाव ऐसे आपके लड़वा भी दिए, आप में हमने पूरी आशा भी डाल दी थी, उम्मीद भी डाल दी थी, श्रद्धा भी थी, लेकिन आपने कुछ किया नहीं हमारे लिए।
10 साल बीत गए हैं, बेरोजगारी बढ़ गई है, महंगाई बढ़ गई है और हम अब अपने सवालों का जवाब चाहते हैं। जनता कह रही है सीधा सीधा। तो प्रधानमंत्री की बातों पे में आज वजन नहीं रहा और ये दुख की बात है, हमारे लिए भी दुख की बात है, क्योंकि अंत में मतलब प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री पद की गरिमा है, प्रधानमंत्री पद के प्रति जनता की आस्था रहती है और कम से कम जनता ये उम्मीद रखती है कि जो इस पद पे को संभालेंगे वो सच बोलेंगे, हमें इतनी जिम्मेदारी से बात करेंगे। तो अब प्रधानमंत्री कहने लगे कि एक कांग्रेस पार्टी आपकी भैंस चुराएगी या कांग्रेस के घोषणा पत्र में ऐसी चीज लिखी है कि आपके गहने ले जाएंगी। तो मतलब एक तो आपने इसका मतलब है हमारा घोषणा पत्र पढ़ा ही नहीं है, दूसरा आप खुद ही बता रहे हैं कि इसमें क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है, जबकि लिखा ही नहीं है, और तीसरा आप इतनी फिजूल की बातें कर रहे हैं कि जनता हंस रही है और आपको ये भी एहसास नहीं कि जनता हंस रही है, तो आप कट गए हैं फिर जनता से।
मैंने उत्तर प्रदेश में जब आप प्रभारी थी, मेरा आखिरी सवाल मेरा, आप उन्नाव के बारे में, उन्नाव की बेटी के बारे में बात करती थी, आपने लगातार निर्भया से लेकर तमाम बारी मसला ये उठाया, चाहे वो पहलवानों का मसला हो शोषण को लेके, और अभी जो है swati maliwal को लेके आम आदमी पार्टी में एक बड़ा हड़कंप चल रहा है कि, और ये भी सवाल किए जा रहे हैं बीजेपी द्वारा कि इंडिया ब्लॉक के सारे नेता, खासतौर से प्रियंका गांधी जो महिला सुरक्षा के लिए बोलती हैं, एक राज्यसभा सांसद के साथ अभद्रता होती है जिसमें संजय सिंह भी बोलते हैं कार्रवाई होगी। आज भी जो जिन पर आरोप लगा है वो समाजवादी पार्टी के दफ्तर में मौजूद थे अरविंद केजरीवाल के साथ। तो आपको लगता है कि साझा
कोई कार्रवाई की है उन्होंने? सॉरी, क्योंकि मैं यहाँ रही हूँ तो मैंने ज्यादा देखा नहीं है।
अभी तो कोई कार्रवाई नहीं हुई है, लगातार उनने Delhi police में भी कॉल की थी और वो राज्यसभा की सांसद है, सीएम आवास में ये होता है, तो बतौर इंडिया ब्लॉक के पार्टनर के तौर पे आपको लगता है?
सबसे पहले किसी भी महिला के साथ अगर अभद्र व्यवहार हो, कोई भी अत्याचार हो, तो मैं उस महिला के पक्ष में ही खड़ी हूँ और बोलूंगी। और मैंने ये चाहे हमारे प्रदेशों में हुआ है, चाहे हमारे आसपास कुछ हुआ होगा या कहीं और, तो मैंने हमेशा यही स्टैंड लिया है सबसे पहले। लेकिन भाजपा के नेता कैसे बोल सकते हैं? हाथरस में जो हुआ, उस लड़की को जलाया गया, उसके माता पिता को अंतिम संस्कार नहीं करने दिया। माता रो के मुझे कह रही है कि मुझे अपनी बेटी का चेहरा भी नहीं देखने दिया। ये भाजपा की सरकार का काम था। उन्नाव में जो हुआ, भाजपा की सरकार ने किसका पक्ष लिया? मदद किया उस लड़की को जो ओलंपिक की महिला थी, मेडल जीत के आती हैं तो मोदी जी के घर जाती हैं, मोदी जी चाय पिलाते हैं, फोटो खिंचवाते हैं, पूरा भाजपा बोलता है मोदी जी है तो मुमकिन है कि मेडल मिल रहा है। फिर वही लड़की कुछ कहती है तो मोदी जी चुप हो जाते हैं। मतलब ये कर्नाटका में क्या हुआ?
पर अगर आप बोलती हैं
कर्नाटका में मंच पे खड़े हैं इनके साथ, वोट मांग रहे हैं, और जब इतनी बड़ी चीज होती है वो आदमी निकल जाता है देर से, और आप कह रहे हैं आपको पता नहीं है।
और ये कहा जा रहा है कांग्रेस कर्नाटका पे बोलती है, इस पे नहीं बोलती है।
मैं बोल रही हूँ, मैंने आपसे कहा कि जहां भी महिला के साथ अत्याचार हुआ है, अगर हुआ है, अगर सही मायने में ऐसा हुआ है तो उस महिला के पक्ष में मैं खड़ी हूँ और उसका साथ देती हूँ मैं, चाहे किसी भी
swati maliwal से बात करेंगे आप?
वो किसी और पार्टी में है, वो बात करना चाहेंगी तो मैं करूंगी, लेकिन उसकी पार्टी तय करेगी उसके लिए। और मेरे ख्याल से अगर केजरीवाल जी, अगर ऐसा हुआ है और केजरीवाल जी को मालूम है इस चीज के बारे में अभी, क्योंकि स्वाति जी ने बोला, तो I am sure कि केजरीवाल जी सही कार्रवाई करेंगे और इसके लिए कुछ वो सोल्यूशन ढूंढेंगे, मतलब जो स्वाति जी के लिए उनको एक्सेप्टेबल हो।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। प्रियंका गांधी वाड्रा यहाँ पे बेबाकी से swati maliwal के मसले पे भी उन्होंने कहा कि मैं हमेशा महिला सुरक्षा की बात करती आई हूँ और चाहे कोई भी महिला हो, अगर उसके साथ कोई अभद्रता होती है तो उसके खिलाफ और उनके पक्ष में मैं हमेशा बोलती आई हूँ। कैमरा पर्सन शगुन भारद्वाज के साथ मौसमी सिंह, रायबरेली, आज तक।
हम उस सीट पर इस समय मौजूद हैं जिसे देश की सबसे सुपरहिट सीट माना जा रहा था। स्मृति ईरानी ने यहां से पिछली बार 2019 में राहुल गांधी को हराया था। इस बार लगा कि मुकाबला कैसा होगा, पर राहुल गांधी यहां से लड़ नहीं रहे। बहुत स्वागत है स्मृति जी आपका।
आप क्यों कह रही हैं सुपरहिट सीट थी? इतनी सुपरहिट है कि यहाँ पर वोट पड़ने से पहले ही खानदान का बोरिया बिस्तर बांध लिया वोटर।
अभी भी है नहीं, पर क्या मुकाबला वाकई आसान हुआ है? क्योंकि
देखिए, लोगों को खुशफहमी है कि यहाँ पर कोई कैंडिडेट लड़ता है, यहाँ कांग्रेस का पूरा इकोसिस्टम लड़ता है। और जब इकोसिस्टम की बात करते हैं तो सिर्फ नेता, कार्यकर्ता, समर्थक नहीं, बल्कि कुछ उनके मित्र हैं जो मीडिया से भी ताल्लुक रखते हैं, वो भी लड़ते हैं, वो भी समर्थन में उतरते हैं। तो ये गलतफहमी मैं दूर करना चाहती हूँ कि सिर्फ एक व्यक्ति लड़ता है, पूरी पार्टी लड़ती है यहाँ पर, और पार्टी इसको अपनी नाक का सवाल बना देती है। तो 2019 में जो हश्र हुआ, इस बार फिर होने वाला था, इसलिए राहुल जी ने सीट छोड़ दी।
पर लोग कह रहे हैं कि राहुल गांधी वर्सेस स्मृति ईरानी नहीं है, लेकिन इस बार प्रियंका गांधी वाड्रा वर्सेस स्मृति ईरानी जरूर है यहाँ।
मेरा ये मानना है कि अगर आप में इतना दमखम था तो आप लड़ लेते ना, टिकट तो कोई डिनाई नहीं कर सकता गांधी परिवार में गांधी परिवार की बेटी को। तो या तो ये है कि गांधी परिवार में फूट है कि बेटी को नहीं बेटे को प्राथमिकता दी जाएगी, या फिर स्वयं कांग्रेस पार्टी को लगता है कि श्रीमती वाड्रा में इतना शायद सामर्थ्य नहीं कि वो भाजपा के एक साधारण कार्यकर्ता के सामने चुनाव लड़ ले। इसका तो आपको जवाब कांग्रेस पार्टी ही दे सकती है।
हालांकि उनके पति भी लड़ना चाहते थे यहाँ से चुनाव।
नहीं, देखिए, जब श्री वाड्रा ने ये वक्तव्य दिया अपना, तो उनके वक्तव्य से ये तो साफ हो गया कि राहुल जी और प्रियंका जी दोनों लड़ने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे थे।
और श्री वाड्रा को क्यों टिकट नहीं दी सोनिया जी ने, क्यों अपने दामाद को उन्होंने इस काबिल नहीं समझा, उसका जवाब भी परिवार ही दे सकता है, मैं नहीं।
पर इस बार की स्थिति बताइए। हालांकि एक पूर्व मुख्यमंत्री कांग्रेस पार्टी के यहाँ पर लगातार दिन रात हैं अशोक गहलोत, और वो भी जुटे हुए हैं कि स्मृति ईरानी की हार हो जाए, 2019 का हिसाब बराबर।
मतलब एक बीजेपी की साधारण कार्यकर्ता को हराने के लिए पूरा खानदान चाहिए, पूरा इकोसिस्टम चाहिए, पूर्व मुख्यमंत्री भी चाहिए। तो आप सोचिए एक साधारण कार्यकर्ता की बीजेपी में कितना कौशल होगा, संगठन की कितनी शक्ति होगी कि वो अपनी पूरी शक्ति एक सीट पे लगा रहे हैं।
आप अभी भी साधारण कार्यकर्ता क्यों कहती हैं, आप केंद्रीय मंत्री हैं।
बिल्कुल, मैं कोई हाँ, लेकिन वो साधारण सी बात है। हमारी पार्टी में आज विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी है हम। हमारी पार्टी में साधारण कार्यकर्ता ही राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकता है। हमारी पार्टी में साधारण कार्यकर्ता ही पोस्टर चिपकाते चिपकाते देश का गृह मंत्री बन सकता है। हमारी पार्टी में साधारण कार्यकर्ता ही दीवार पर लेखन करने के बाद ट्रांसपोर्ट मंत्री नितिन जी की तरह बन सकता है या राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकता है। तो मेरा ये मानना है कि बीजेपी के साधारण कार्यकर्ता असाधारण श्रम परिश्रम के माध्यम से जीत दिला सकते हैं। साधारण क्या गरीब परिवार में जन्मा व्यक्ति, ग्रामीण अंचल में जन्मा व्यक्ति देश का प्रधान सेवक बन सकता है। यही तो बीजेपी के बारे में असाधारण बात है।
पर अब कांग्रेस पार्टी ने अपना गियर बदल दिया है और आक्रामक नहीं, वो कह रहे हैं कि अब हम 10 किलो राशन देंगे फ्री।
अच्छा, किस गियर पे थे पहले? मैंने कहा ना, कौन सी गियर में पहले चला रहे थे गाड़ी, और गाड़ी क्या अटक गई थी कि गियर बदल दिया गया है?
क्या अटकी थी?
मतलब गाड़ी तो जब ढंग से नहीं चलती तभी गियर बदला जाता है। तो क्या कांग्रेस पार्टी ये स्वीकार कर रही है कि पहले गाड़ी ढंग से नहीं चल रही थी और चला कौन रहा था गाड़ी?
तो क्या आपको लगता है 10 किलो का? तो मल्लिकार्जुन खड़गे अध्यक्ष हैं,
अरे हार रहे हैं तो खड़गे साहब, जीत रहे हैं तो गांधी खानदान, ये कहाँ का न्याय है?
तो ये बताइए ये 10 किलो का राशन काम करेगा?
लेकिन श्रीमती वाड्रा ने तो कहा राशन नहीं देना चाहिए। वही तो कह रही हूँ, कांग्रेस में कितनी फूट है आपको इसी से पता चल जाता है। कल अखिलेश जी की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी शायद, उसमें पत्रकार ने सीधा पूछा कि क्या राहुल गांधी प्रधानमंत्री पद के इंडिया अलायंस के उम्मीदवार हैं। अखिलेश जी ने सवाल डक कर दिया, ठीक है, इंडिया अलायंस में अभी तक निर्णय नहीं हुआ कि उनका प्रधानमंत्री का कौन हकदार होगा, कौन उम्मीदवार होगा। महाराष्ट्र के इंडिया अलायंस के एक नेता ने कहा जी हमारी मर्जी, हम मल्टीपल प्रधानमंत्री उम्मीदवार करेंगे। 4 फेज हो चुके हैं, अब इंडिया अलायंस बता दे दिन के हिसाब से प्रधानमंत्री के उम्मीदवार देंगे, महीने के हिसाब से देंगे या साल के हिसाब से देंगे। अतः मंडे कौन होगा, ट्यूसडे कौन होगा, वेडनेसडे कौन होगा, बृहस्पति को कौन होगा, शुक्रवार को कौन होगा। अगर ये ना बताएं तो बता दें कि जनवरी में कौन होगा, फरवरी में कौन होगा, या 2024 में कौन होगा, 25 में कौन होगा, 26 में कौन होगा। पक्ष के हिसाब से बता दें, शुक्ल पक्ष में कौन होगा,
पर भूपेश बघेल ने तो रायबरेली में कह दिया राहुल गांधी को लेकर।
मैं वही तो कह रही हूँ, लेकिन खड़गे जी ने तो नहीं कहा। तो क्या भूपेश बघेल झूठ बोल रहे हैं?
तो वो तो कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी तो सबसे अधिक सीटें लाएगी।
तो कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष कल बैठे थे, उनसे सवाल किया था, उन्होंने बोला क्यों नहीं? तो क्या आप ये कह रही हैं कि कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष को नहीं पता, भूपेश बघेल को पता है? या भूपेश बघेल झूठ बोल रहे हैं और कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष झूठ बोलने से बच रहे हैं? दोनों में से एक ही चीज हो सकती है ना।
अच्छा,
और अगर इतना दम होता तो अमेठी लड़ लेते।
राहुल गांधी वायनाड गए चुनाव लड़ने, इस बार आप प्रचार करने वहां भी चली गई,
जी जी, मैं तो बीजेपी की राष्ट्रीय प्रचारक हूँ, तो हर जगह जाती हूँ। मैं कासरगोड भी तो गई थी, और शायद आपके ध्यान में नहीं है, मेरी सलोन विधानसभा जनपद रायबरेली में।
रायबरेली तो नहीं जा रही आप? कर चुके हैं वहां प्रचार।
हाँ, वो मेरी विधानसभा है, वो मेरी विधानसभा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने
वहां पे मैं एक ही चुनाव लड़वाई थी, कोऑपरेटिव का चुनाव लड़वाई थी।
जी हाँ,
उम्मीदवार सलोन से विवेक सिंह थे, हम जीते।
प्रधानमंत्री ने कहा है कि इस बार 80 की 80 सीटें बीजेपी की रहेंगी, एनडीए की रहेंगी, और रायबरेली भी वो नहीं जीत रहे।
जी जी, क्योंकि अगर जीत रहे होते तो वायनाड से पर्चा भरते, और वायनाड जीत रहे होते तो रायबरेली से नहीं भरते। दोनों में से एक ही संभव है ना।
ये कांग्रेस पार्टी का दावा है कि अब सब लोग अपनी पछतावा कर रहे हैं लोग कि गलती कर दी।
सब ठीक है, बस अमेठी में लड़ना ठीक नहीं है। साथ में पड़ोस की सीट है, मैं वही तो कह रही हूँ, पड़ोस की सीट है, तो फिर लड़ लेते।
ये वो कह रहे हैं गलती कर दी, यहाँ के लोग महसूस कर रहे हैं कि गलती कर दी कि राहुल गांधी को हराया।
मैं कह रही हूँ ना, फिर लड़ लेते। क्या गलती की? 4 लाख टॉयलेट्स बनवाए मोदी जी ने, ये गलती है? 3,50,000 घरों में नलका दिलाया 5 साल में, ये गलती है? 1.5 लाख परिवारों को विद्युत का कनेक्शन दिलाया, ये गलती है? जिस अमेठी में आज आप बैठे, यहाँ का बाईपास 30 साल से मांगा जा रहा था, मोदी जी ने 3 साल में बना दिया, ये गलती की मोदी जी ने? यहाँ पर आप जाइए ना, इस बाजार से थोड़ी 5-10 मिनट की दूरी पे मुंशीगंज में 30 एकड़ भूमि गांधी खानदान ने अपने फाउंडेशन के नाम से ली है, 600 रुपया देके। वो चाहे कितना झूठ बोल रहे हैं, वो कागज तो झूठ नहीं बोलते। अपने लिए प्राइवेट गेस्ट हाउस बना लिया, अपने संस्थान बना दिए। लेकिन जब 30 एकड़ की वो भूमि ली थी, तब लिख कर ये कहा गया था कि प्रदेश की सरकार के सानिध्य में सरकारी मेडिकल कॉलेज बनाएंगे। वो मेडिकल कॉलेज मोदी ने बनाया, तो मोदी ने गलती की क्या? यहाँ पे ककवा रोड का एक ओवरब्रिज बनना, उसका 25 साल से धरना प्रदर्शन चल रहा था, मोदी जी ने बनवा दिया। और जो कस्में खाते हैं परिवार के साथ संपर्क और संबंध रखने की, आप बताइए, लगभग 23 लाख लोगों का ये पूरा हमारे यहाँ पे रहवासी हैं, उसमें से आज 19 लाख लोग मोदी जी के सानिध्य में राशन पा रहे हैं। 50 साल उनका दबदबा रहा, यहाँ से खटाखट फटाफट गरीबी क्यों नहीं हटाई? कोई अपने परिजनों को गरीब रखता है? यहाँ पर 4 लाख घरों में मोदी जी ने शौचालय बनवाया। प्रति परिवार अगर 4 लोग भी हैं, इसका मतलब 23 लाख की आबादी में 16 लाख खुले में शौच करते थे।
क्या ये कोई अपने परिजनों के साथ करता है? किया है कभी गांधी खानदान ने खुले में शौच? जानवर काटता है औरतों को, तब सेक्सुअल असॉल्ट होता था। ये कोई परिवार की औरतों के साथ करता है? नलका नहीं था 3.5 लाख घरों में, 2,20,000 घरों में गैस का कनेक्शन नहीं था, तो लोगों की रसोई में धुआं था, उनकी रसोई में बड़े बड़े दावतें दी जाती है। कहाँ का न्याय है? और आप 2000, आप एक काम करिए ना, मान लीजिए कि हम झूठ बोल रहे हैं, ठीक, 2012 का श्रीमती वाड्रा का अपना क्लिप है, चलाइए ना aaj tak पे, उसमें वो स्वयं स्वीकार करती हैं हम 20-20 साल से यहाँ पर नेतागिरी कर रहे हैं, लेकिन अफसोस हम यहाँ का विकास नहीं कर पाए।
औरतें मंच से मोदी जी के साथ हैं। अब आप जी
मैं तो नहीं, श्रीमती वाड्रा कह रही हैं। 2012 में उनकी सरकार थी, 2012 में उनके समर्थकों की सरकार प्रदेश में थी, वो खुद कह रहे हैं हम नहीं कर पाए। 14 से मोदी जी ने काम कर दिया तो गलती कर दी।
नहीं, मैंने 4, 9, 14 और अब 24, 19 और अब 24 की अमेठी को देखा है।
चब मैं कहती हूँ ना, अगर आपने कह दिया कि अब बहुत अच्छे हालात हो गए, वो कहेंगे आप गोदी मीडिया हैं।
जी
मैं कहती हूँ आप ना बोलें, आप श्रीमती वाड्रा का वो वीडियो क्लिप निकाल लीजिए।
मैं तो ये पूछ रही हूँ कि
श्रीमती वाड्रा का खुद का क्लिप है, खड़े होके कहती है अरे हमारे ठेकेदार पैसा खा जाते हैं। कौन है वो ठेकेदार? वो खुद कह रही है। पहले तो कोई व्यक्ति कहता है मेरे ठेकेदार है, आप मत बोलिए, मैं भी नहीं बोलती, आप उन्हीं का क्लिप उठा के दिखा दीजिए। अरे क्या करें, मेरे ठेकेदार पैसा खा जाते हैं। जब पैसा खा रहे थे तो आपने क्या किया? ठेकेदारों के खिलाफ आपने कंप्लेंट की? नहीं।
अब स्मृति ईरानी अपनी हर जनसभा में, जी
फिर बोला मैं अपने हाथ से पैसा बांट रही हूं। क्यों बांट रहे थे पैसा? क्या पैसा बांट रहे थे यहाँ? आप मान लीजिए आपकी मेरी हम सब गलत हैं। आप 1997-98 का राजमोहन गांधी का जो चुनाव रहा यहाँ पर राजीव गांधी के खिलाफ, आप न्यूयॉर्क टाइम्स की प्रति निकाल लीजिए, 97 बूथ लूटे। अमेठी में जंगल रामनगर जाइए ना, आपको कई बुजुर्ग मिल जाएंगे जो कहेंगे खुलेआम कांग्रेस पार्टी के नेता बूथ लूटते थे और ये आज लोकतंत्र बचाने की बातें कहते हैं। इस इलाके ने उनका क्या बिगाड़ा था बताइए?
नहीं, आपने उस दौर का जिक्र किया, इसलिए मैं ये भी पूछूंगी कि दो बार ऐसा हुआ कि <clears throat> Congress party यहां से आ रही, लेकिन फौरन उसके बाद जो चुनाव हुआ उसमें वो बाउंस बैक करके वापस आए।
फिर लड़ लेते ना,
इस बार नहीं होगा वैसा आपको
मैं तो वही कह रही हूँ, लड़ लेते। उनको खुद भी तो एहसास हुआ होगा कि नहीं जीत पा रहे, इसलिए तो नहीं लड़े। देखिए, जब उन्होंने कांग्रेस का प्रत्याशी घोषित किया तब हैशटैग क्या चलाया था? औकात का ना, यही तो किया था हम लोगों ने ऑनलाइन।
तो वो तो ये दिखाएंगे ना कि आपको कोई भी आके हरा सकता है।
हाँ ठीक है, इसका मतलब राहुल गांधी छोड़ के कोई भी हरा सकता है, यही कह रहे हैं कि राहुल गांधी निकम्मा है।
ये राहुल गांधी ने कहा मैं अपनी माँ की सीट से जा रहा हूं, अपनी दादी की सीट।
अरे बाबा ऐसा है, एक तो I think आप ही के चैनल पे अमित भाई ने कहा है माँ की सीट का मतलब क्या है?
ये सीट भी जनता की सीट है, किसी पार्टी को अधिकार नहीं है कहने के लिए मेरे पिताजी की सीट है, माताजी की सीट है। जैसे अमित भाई ने कहा इटली से लेके आए थे कोई, नहीं ना, हिंदुस्तान की एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, हिंदुस्तानियों का इस सीट पे अधिकार है। लेकिन मैं कहती हूँ कांग्रेस पार्टी क्या कहना चाहता है, मुझे कोई भी हरा सकता है सिवाय राहुल गांधी के, यही कह रही है कांग्रेस पार्टी।
वो तो घर की सीट संभालने गए उनके।
अरे बाबा, ये कौन सी सीट थी फिर? 19 तक तो कह रहे थे हमारे घर की सीट है, अभी 24 में भी कह रहे हैं हमारे घर की सीट है। बेसिकली आपके इस वाक्य से ये लगता है कांग्रेस पार्टी के खुद के नेता बोल रहे हैं राहुल गांधी छोड़ के स्मृति ईरानी को कोई भी हरा सकता है। इसका मतलब राहुल गांधी अंततोगत्वा कांग्रेस पार्टी के नेताओं के हिसाब से अच्छे नेता नहीं है, कमजोर नेता है स्मृति ईरानी के सामने। यही कांग्रेस का कथन है ना। अशोक गहलोत कभी राहुल गांधी को चुनाव लड़वाने आए विधिवत? नहीं आए। तो इसका मतलब अशोक गहलोत राहुल गांधी को जितवाना नहीं चाहते थे, वरना जितवाने की इतनी क्षमता होती तो गहलोत साहब को आना चाहिए था पहले।